नमस्ते व्यूवर्स, मैं सोनू भाई Mb Creation Surat से। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का वीडियो भी स्पेशल रहेगा, थोड़ा टाइम के बारे में थोड़ी जानकारी देता हूँ कि भाई कपड़े का काम नया स्टार्ट करने के लिए कौन सा टाइम बेहतर रहता है, किस टाइम पे करें या किस टाइम पे नहीं करें। क्योंकि देखो, एक जब शुरुआत करते हैं ना तो एक मजबूत शुरुआत मिलनी बहुत ज़रूरी है। जब एक होता है ना चलती गाड़ी हो, उसके अंदर अगर अपन बैठेंगे तो जल्दी से आसानी से अपना बिजनेस ग्रोथ करेगा। और कई बार होता है ऑफ सीजन में अपन कर लेते हैं तो वहाँ पर क्या है ना, हाथों हाथ कस्टमर मिलते नहीं और अपना मॉरल वैसे ही डाउन हो जाता है। फिर अपना बिजनेस के प्रति थोड़ा सा जो इंटरेस्ट होता है ना वो कम हो जाता है कि यार अपने पास तो कोई आ ही नहीं रहा, कैसे बिजनेस करेंगे, अभी स्टार्ट किया, स्टार्टिंग में कोई नहीं आ रहा, नया माल लेके आया हूँ फिर भी कोई नहीं आ रहा। तो कई बार वो टाइम की थोड़ी सी है ना उसमें होती है। हालांकि मैं हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ कि जब ऑफ सीज़न होता है वो साल में एक बार हर किसी को फेस करना पड़ता है और हर सिटी का अलग-अलग ऑफ सीज़न होता है। जैसे या ये साउथ साइड की जो है, जैसे गुजरात Surat के नीचे, जैसे मुंबई महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक हो गया, आंध्रा तमिलनाडु केरला, ये सब हो गया, ये बारिश के टाइम में ऑफ सीज़न रहता है, मतलब जून जुलाई, और मोस्टली भारत का वही टाइम होता है। अब जैसे पंजाब हरियाणा ये साइड है तो वो जब ज़्यादा ठंड पड़ती है ना पंद्रह बीस दिन महीने भर की, जिस टाइम जनवरी शुरुआत में या फिर दिसंबर लास्ट में, उस टाइम वो ऑफ सीज़न होता है, क्योंकि उस टाइम खाली आ, वो जो वुलन वाले आइटम होते हैं वहाँ पे वही बिकता है, क्योंकि ठंड होती है वहाँ पे, तो इसी टाइप का होता है। लेकिन जो सीज़न होता है वो पूरे इंडिया के अंदर एक ही पूरा प्रॉपर सीज़न आता है जो अब से स्टार्ट होता है। जो रक्षाबंधन अभी गई है अपनी, रक्षाबंधन से सीज़न स्टार्ट होता है। अब सारे त्यौहार कंटिन्यू आने वाले हैं और उसके बाद में जैसे बड़ी बड़ी अपनी दिवाली है, दिवाली के बाद में बिहार और वेस्ट बंगाल साइड से है तो छठ पूजा ज़्यादा चलती है, और उसके बाद में शादी ब्याह लगन वगैरह इन सब का टाइम हो जाता है। तो वो अप्रैल मई तक कंटिन्यू, यहाँ से लेके अगस्त अगस्त लास्ट से लेके और अप्रैल मई तक कंटिन्यू व्यापार चलता है कपड़े का। ये ओरिजिनलिटी है जो हम यहाँ Surat में भी हम फेस करते हैं ना, तो मई जून जुलाई ये तीन महीने हमारे खुद के मतलब कि स्लो जाते हैं यहाँ पे पूरे Surat के अंदर, कपड़े के काम के अंदर। व्यापारी भी कम आते हैं बाहर से और प्रोडक्शन भी कम होता है उस टाइम पे, क्योंकि बारिश का टाइम भी रहता है और पूरा पूरा सीज़न निकला ही है जस्ट, क्योंकि वो देखो ईद भी चली जाती है अप्रैल के अंदर और शादी ब्याह भी जितने होते हैं वो उस टाइम तक ख़त्म हो जाते हैं ऑलमोस्ट, जो अभी से स्टार्ट होंगे आगे दिवाली के बाद से। तो ये वाला सीज़न होता है। तो अपन नॉर्मली कब स्टार्ट करें ना, अगर आप नए हो ना, देखो पुराना दुकानदार हमेशा फेस कर लेता है, अगर ऑफ सीज़न भी है तो वो फेस कर लेता है, उसको पता है कि साल में भाई एक बार तो फेस करना पड़ेगा। अब जैसे हम जैसे लोग हैं तो हम तो परिपक्व हैं इस चीज़ में, हमें पता है साल में एक बार फेस करना है, तो हमें उस टाइम पे कितना स्टॉक मेंटेन रखना है, कितनी नई डिज़ाइनें बनानी है, कितना नहीं बनाना है, ये सब हमको आइडिया है। तो हम लोग उस फेस से निकल जाते हैं दो तीन महीने, कोई चिल्लम चिट्टी नहीं करते या फिर बैठ के परेशान नहीं होते कि यार व्यापार नहीं है, व्यापार नहीं है, व्यापार नहीं है, वो सारी कुछ नहीं होता है। ठीक है, एक फ्लो जितना चाहिए उतना नहीं होता है काम, लेकिन काम होता रहता है, कंटिन्यूटी होता रहता है।
तो ज़्यादा तकलीफ हम लोगों को नहीं आती है उस टाइम पे। अब लेकिन जो नया व्यापारी जो स्टार्ट करता है ना, जिसने पच्चीस पचास हज़ार लाख रुपया, दो लाख रुपये, पाँच लाख रुपये लगा के नई दुकानदारी स्टार्ट करी है, तो उसके लिए टाइम कौन सा सही होता है। अब वो ऑफ सीजन में तो डायरेक्टली जैसे अगर आपने मई में दुकान खोली या जून में दुकान खोली तो उस टाइम पे मोस्टली थोड़ी सी गर्मी भी ज़्यादा होती है कई एरियो के अंदर, तो इतनी ज़्यादा ना लोग बाहर मार्केटों में निकलते नहीं है, परचेज़ करते नहीं है। उस टाइम कोई शादी ब्याह वगैरह ऐसा कुछ होता नहीं है, ना कोई त्यौहार आते हैं खास, तो वहाँ पे परचेजिंग नहीं होती है। लोग नॉर्मली क्या एक लोअर टी शर्ट में पूरी गर्मी निकाल देते हैं यार, तो नया क्या खरीदेंगे अपन, तो वो थोड़ा सा ऑफ सीजन उस टाइम रहता है। तो उस टाइम स्टार्ट करने से बेटर है ये जो अभी टाइम है। मैंने पिछले साल भी बनाया था इसी टाइम पे ये वीडियो, क्योंकि ये अगर आप नया स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये टाइम बहुत बेटर होता है, क्योंकि चलती गाड़ी में बैठना है। बाज-, बाज़ारों के अंदर इतने ग्राहक होते हैं कि आपको खुद को मतलब ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। उनको ही नहीं पता होगा कि आपकी दुकान नई है या पुरानी है। उनको ऐसा लगेगा कि ये सैकड़ों दुकानों में से इनकी भी एक दुकान है, आपकी दुकान में कुछ अच्छा लगेगा वो आएंगे परचेस करेंगे। उनको पता ही नहीं चलेगा कि ये बंदे ने दो दिन पहले दुकान खोली है या पाँच दिन पहले दुकान खोली है। तो ये सीज़न रहता है, सीज़न के टाइम पे सब लोगों के अंदर उत्साह भी रहता है परचेज़ करने का कि भाई बाहर निकले, क्योंकि माहौल भी वैसे ही होता है चारों तरफ। त्यौहार होता है तो आप बाज़ारों में भी रौनक रहती है, हर टाइप की रहती है, तो क्या बाहर भी निकलते हैं, परचेज़ भी करते हैं, मूड माहौल सब उसी टाइप का होता है कि भाई ये त्योहारों का सीज़न है। अच्छा, तो अब जैसे नवरात्रा भी रहेंगे, दशहरा भी आएगा, दिवाली भी आएगी, अभी गणपति आएगा, फिर उसके बाद दिवाली के बाद जस्ट बाद छठ पूजा आएगा, तो ये कंटिन्यू तो त्यौहार रहते हैं। तो ये टाइम सबसे बेटर रहता है स्टार्ट करने का। मैं हर बार बताता हूँ ये चीज़, अगर आप कपड़े का नया व्यापार स्टार्ट कर रहे हो यहाँ से स्टार्ट कीजिए, जो आपको अप्रैल मई तक पूरा रनिंग मिलेगा। रनिंग जब मिलेगा तो आपका जो मॉरल है वो डाउन नहीं होगा। थोड़ा सा एक होता ऑटोमेटिकली आपको ग्रोथ मिलेगी, तो आपका अंदर का जो इंटरेस्ट होगा ना वो थोड़ा और बढ़ेगा। और मतलब एक जब सेल होने लगती है तो खुद के दिमाग में भी ये चीज़ आ जाती है उस टाइम पे यार कि चलो थोड़ा इंटरेस्ट बढ़ता ही है ना नॉर्मली, जब अपने को कुछ आवक दिखती है वहाँ से तो आइडिया लगता है कि भाई चलो इसको और बढ़ाएंगे अपन काम को। तो ये टाइम से स्टार्ट करें, ये प्रॉपर एक अच्छा टाइम है खरे ये कपड़े का व्यापार करने के लिए। सेल भी आपको अच्छी मिलेगी, बाज़ारों में ग्राहक भी बहुत सारे होते हैं इस टाइम पे। और अब जैसे नॉर्मल कई लोगों की ये विचार होती है कि दिवाली पे स्टार्ट करूंगा, तो दिवाली पे स्टार्ट करने का मतलब होता है कि अब कुछ होते हैं कि वो धनतेरस के दिन हमारी ओपनिंग है, तो धनतेरस के दिन अगर आप ओपनिंग कर रहे हो तो उससे पहले तो रिटेल बाज़ारों की रौनक जो है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है, क्यों जिनको परचेस करना है कर लिया, जिन्होंने अनस्टिच खरीदा है उनको सिलाई के लिए भी टाइम चाहिए तो उन्होंने तो दस पंद्रह दिन पहले ही खरीद लिया। टेलर भी उस टाइम पे इतने बिजी होते हैं कि पाँच दिन पहले अगर आप कोई सूट दोगे वो दे ही नहीं पाएगा दिवाली पे आपको। तो आपका टाइम स्टार्ट करने का हमेशा त्यौहार से थोड़ा पहले होना चाहिए, ताकि आप प्रॉपर तैयारी कर पाएँ, प्रॉपर कस्टमर का वेट कर पाएँ कि भाई अब कस्टमर आने आने का जो टाइम है उसका यूज़ लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने त्यौहार सारे निकल गए उसके बाद में स्टार्ट कर रहे हो तो फिर वो ग्राहकी आपने छोड़ दी।
वो छोड़ दी। तो इसका स्पेशली ध्यान रखें, अपना माइंडसेट ऐसा रखें कि भाई दिवाली का दिवाली पे स्टार्ट करने का मतलब होता है कि दिवाली से एक महीना पहले अगर आप स्टार्ट करोगे तो आपको दिवाली का रिजल्ट मिलेगा। दिवाली से दो दिन पहले स्टार्ट करने से दिवाली पे नहीं किया आपने, वो दिवाली के बाद हो गया वो काम। तो इसका थोड़ा सा स्पेशल ध्यान रखें। और अगर व्यापार करना है और अच्छे से ग्रोथ करवानी है प्रॉपर टाइम, जैसे बहुत से व्यूवर्स मेरे पूछते हैं ये चीज़ कि भैया कौन से टाइम में स्टार्ट करना चाहिए, तो ये ही सबसे बेटर टाइम होता है। मैंने पिछले साल भी बताई थी, इस बार भी बता रहा हूँ, अगले साल फिर आ सकते हैं, वेराइटी देख सकते हैं, अच्छा लगे तो आप काम कर सकते हैं यहाँ से, और कंटिन्यू सर्विस और आपको हमेशा अच्छी मिलती रहेगी।
एमबी क्रिएशन में आपको बताऊँ।
उम्मीद करूँगा वीडियो आपको ठीक लगा होगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.